संजय, किस तरह की तैयारी हनुमानगढ़ी की है? सुबह सुबह भगवान हनुमान के आशीर्वाद लेने के लिए कौन कौन से लोग पहुंचे? साधु संतों में आज के इस भव्य कार्यक्रम को लेकर किस तरह का जोश देखने को मिल रहा है? संजय।
सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि हनुमानगढ़ी को पूरा छावनी की तरह तब्दील कर दिया गया है। आसपास लगभग 500 मीटर के इलाके में पूरी तरह से एसपीजी और उत्तर प्रदेश पुलिस तैनात है। बाहर ब्रीफिंग चल रही है और सीढ़ियों के बाहर सारे इलाके को कोई भी वाहन की आवाजाही नहीं है। सारे लोगों की चेक जांच करके उन्हें आने दिया जा रहा है। और हनुमान जी के इस हनुमानगढ़ी की सुरक्षा की जिम्मेदारी तो वानर सेना ने संभाल रखी है। हमारे साथ महंत राजू दास जी हैं, इनसे हम बात करते हैं। महंत जी, क्या क्या कैसा कार्यक्रम रहेगा?
पहले तो आपको जय श्री राम।
जय जय सिया राम।
और लगातार आप लोग कवरेज दिखा रहे हैं पूरे देश दुनिया को कि कोविड-19 संक्रमण के नाते कोई आ नहीं सकता। और माननीय प्रधानमंत्री जी पहले हनुमानगढ़ी आ रहे हैं। स्वयं खुद उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री महाराज योगी आदित्यनाथ उनको रिसीव करेंगे। रिसीव करने के बाद जी ये उनको रिसीव करेंगे।
ऊपर देखें इंतजाम क्या क्या है।
रिसीव करने के बाद वैदिक मंत्रों उच्चारण के साथ में वो आएंगे हनुमान जी के दरबार में। और हनुमान जी के दरबार में आने के बाद सोशल डिस्टेंस के नाते यहाँ भीड़ भाड़ नहीं किया जाएगा। और यहाँ पर वो प्रणाम करेंगे, स्वस्ति वाचन के साथ में आरती करेंगे। आरती के बाद वो परिक्रमा करेंगे। परिक्रमा करने के बाद वो हनुमान जी महाराज से आशीर्वाद लेंगे, प्रार्थना लेंगे। उसके बाद साधु संतों का आशीर्वाद लेंगे। उसके बाद पुनः वापसी है। यहाँ व्यवस्था चाक चौबंद है। आइए जहाँ पर खड़े हैं
यहाँ चारों ओर कालीन यानी प्राकृतिक अनुभव देने के लिए ये कालीन बिछाया गया है।
40 किलो चांदी की ईंट से रखी जाएगी आधारशिला।
और इसके साथ ही यहाँ इधर से प्रधानमंत्री आएंगे क्योंकि ये पूरे इलाके को कर्डन ऑफ कर दिया गया है। और यहाँ दरबार में वो
ऐसा होगा अयोध्या में भव्य और दिव्य राम।
हनुमंत लाल के दर्शन करेंगे, हनुमान लला के दर्शन करेंगे।
क्या देखिए हनुमान जी किस हिसाब से मुस्कुरा रहे हैं कि आज
25 सेकंड के शुभ मुहूर्त में होगा
वाह!
भगवान श्री राम की जन्मस्थली पर इतने संघर्ष के बाद, इतने बलिदानी के बाद, इतने साधु संतों की कुर्बानी के बाद, इतने साधु संतों ने अथक लड़ाई लड़ी, प्रयास किया, उसके बाद आज मोदी जी भूमि पूजन मारे हैं।
राम मंदिर का शिलान्यास। प्रधानमंत्री मोदी रखेंगे अयोध्या में राम मंदिर की नींव।
उससे पहले आएंगे, हनुमान जी से मिलेंगे और हनुमान जी महाराज से प्रार्थना करेंगे कि जो आपके आराध्य है इतने दिन से टेंट
5 अगस्त बनेगी राम मंदिर की
जी संजय,
और यहाँ सामने उनका सम्मान और हनुमान जी का
तारीख।
नहीं, सोशल डिस्टेंस के नाते कार्यक्रम में चेंजिंग, खाली जिस जगह पे आप खड़े हो इसी जगह पे खड़े होकर दर्शन आरती करेंगे, परिक्रमा करेंगे, वापस हो जाएंगे।
आशीर्वाद मिलेगा।
क्योंकि
एक बहुत छोटा सा कार्यक्रम
और ये घंटा भी बजाएंगे।
ना कुछ नहीं, कुछ नहीं, क्यों क्या कुछ।
हनुमानगढ़ी में रखा गया है। जो भी लोग श्री राम के दर्शन करने के लिए, रामलला के दर्शन करने के लिए जाते हैं हनुमानगढ़ी, वो जरूर जाते हैं, लेकिन पीएम का कार्यक्रम पहले ही है। हनुमानगढ़ी जाकर भगवान हनुमान का, बजरंग बली का आशीर्वाद लेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अब सीधे रुख कर लेते हैं साकेत कॉलेज का, वहां पर हेलीपैड बनाया गया है, वहां से हमारे संवाददाता इस वक्त जुड़ चुके हैं हिमांशु मिश्रा।
500 साल के लंबे संघर्ष के बाद
हिमांशु, आप किस तरह की तस्वीरें दिखाएंगे?
आ गया राम मंदिर के भूमि पूजन का समय।
देखिए बिल्कुल चित्रा, मैं आपको दिखा दूं कि इस साकेत कॉलेज के अंदर जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है उनका हेलीकॉप्टर लैंड करेगा लगभग 11:30 बजे के करीब, और वो यहां से सीधा जो है हनुमानगढ़ी जाएंगे और वहां पर दर्शन करेंगे और वहां पर उनका कार्यक्रम 10 मिनट का, उसके बाद सीधा भूमि पूजन स्थल जाएंगे।
अब होने जा रहा है राम मंदिर का शिलान्यास। 40 किलो चांदी की ईंट से रखी जाएगी आधारशिला।
लेकिन बड़ी बात यह है कि पूरी, मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा पूरी दिखाएं किस तरीके से जो है यहाँ पर सजा दिया गया है। और प्रधानमंत्री के स्वागत के लिए बड़ी चीज यह है कि जब भी इस तरीके का कोई कार्यक्रम होता है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत के लिए दोनों तरफ जो है
ऐसा होगा अयोध्या में भव्य और दिव्य राम मंदिर।
जी।
वो बैरिकेड बनाए जाते हैं और लोग उनका स्वागत करते हैं जब उनका काफिला निकलता है।
32 सेकंड के शुभ मुहूर्त में होगा राम मंदिर का शिलान्यास।
लेकिन इस बार जो है कोरोना संक्रमण है, लेकिन फिर भी अगर लोग सड़कों पर आएंगे और प्रधानमंत्री का स्वागत करेंगे तो ये एक बड़ी चीज है।
प्रधानमंत्री मोदी रखेंगे अयोध्या में राम मंदिर की ईंट।
नहीं तो हमेशा ये होता है कि प्रधानमंत्री का जब काफिला निकलता है तो वो रोड शो में तब्दील हो जाता है, लोग उस पर फूल मालाएं बरसाते हैं। हमने और आपने वाराणसी के अंदर देखा है।
5 अगस्त बनेगी राम मंदिर की।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।